Consider the following species N nitrogen oxygen fluorine के एनायन दिए हैं सोडियम मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम के कैटायंस दिए हैं। ये स्पीशीज़ के बारे में पूछ रहा है what is common in them इन सभी में कॉमन क्या है? एक तो हम इन, इसके लिए हम इनके इलेक्ट्रॉन्स काउंट कर लेंगे, वो हमारे को उसमें से कुछ ना कुछ मिल जाएगा। Arrange them in increasing order of ionic radii इनमें सबसे छोटा बड़ा कौन सा है, उसका ऑर्डर आपको बताना है। तो चलिए सबसे पहले हम इनके इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट कर लें तो हमारे पार्ट ए का जुगाड़ तो हो जाएगा। नाइट्रोजन जो है, इसका एन आयन है, उसमें तीन नेगेटिव चार्जेस हैं तो उसमें टोटल नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स होंगे। उसका जेड सेवन होता है नाइट्रोजन का तो उसमें तीन इलेक्ट्रॉन ऐड होंगे, तभी एन थ्री माइनस बना होगा। तो इसलिए हमारे पास इसमें टेन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। इसी तरह हम ऑक्सीजन में टेन इलेक्ट्रॉन्स पाते हैं, एट में दो ऐड करें तो टेन हो गए, फ्लोरीन में नाइन और एक टेन इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो यहाँ तक हम देख रहे हैं कि तीनों में अभी तक तो दस दस इलेक्ट्रॉन आए हैं, और अगर हम सोडियम की बात करें, सोडियम का कैट आयन दिया है, इसमें जेड ग्यारह है। ग्यारह में से एक इलेक्ट्रॉन जाएगा तो दस बचेंगे, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज तभी आएगा जब एक इलेक्ट्रॉन उसमें से निकल जाएगा। तो इसमें भी दस इलेक्ट्रॉन्स हैं। इसी तरह मैग्नीशियम आयन दिया है, उसमें भी दस आ जाएँगे, बारह में से दो गए दस हो गए, और इसी तरह एल्यूमिनियम है, उसमें से तेरह में से तीन गए तो दस हो गए। तो हम एकदम कह सकते हैं कि सभी में सेम नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसलिए ये सारे आइसो इलेक्ट्रॉनिक स्पीशीज़ हो गए। तो we can say all are isoelectronic with ten electrons. अब जो बात आती है हमारी पार्ट बी की आती है। पार्ट बी में वो कह रहा है arrange them in increasing order of ionic radii. सभी में एक चीज़ ऑब्जर्व करें कि सभी में इलेक्ट्रॉन सेम हैं। यहाँ हमारा एक प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है कि सभी में इलेक्ट्रॉन काउंट सेम है, सभी में दस दस इलेक्ट्रॉन्स हैं। इसका मतलब हुआ कि सभी में शील्डिंग इफेक्ट, इलेक्ट्रॉन की आपस की रिपल्जन, ये सारे फैक्टर एक जैसे हो गए। अब जो सभी में जो डिफरेंस क्या है, सभी का न्यूक्लियस, वो सभी के न्यूक्लियस के चार्ज में फ़र्क है। तो वो सभी का न्यूक्लियस का चार्ज है, जैसे इस वाले में सेवन है, इसमें एट है, नाइन है, प्रोटॉन सभी में जो है वो डिफरेंट है, इनफैक्ट वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में है। यहाँ पे सेवन प्रोटॉन्स हैं, एट हैं, नाइन है, टेन है, इलेवन है, ट्वेल्व हैं और थर्टीन है। नियॉन की बात हम अभी नहीं कर रहे, तो इसलिए यहाँ पे टेन यहाँ पे नहीं लिया गया। उसका कारण मैं दो मिनट में बता देता हूँ कि नियॉन यहाँ क्यों नहीं हमने लिया। तो पार्ट बी में हम सबसे पहले पॉइंट लिख देते हैं कि सभी में सेम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, but nuclear charge is increasing from seven to thirteen. ये न्यूक्लियर चार्ज उनके एटॉमिक नंबर की वजह से सेवन से थर्टीन तक बढ़ता चला जा रहा है, जबकि इलेक्ट्रॉन्स सब सेम है, तो इसका मतलब इफेक्ट सिर्फ बात सिर्फ न्यूक्लियर चार्ज पे रह जाती है। तो पॉइंट टू होता है, इसलिए there is a greater attraction, greater electrostatic attraction between the nucleus and its electrons, जिसकी वजह से उसका रेडियस कम हो जाता है। तो जहाँ पे ज़्यादा इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन है उसका साइज़ छोटा है, तो ज़्यादा किस में होगी, सबसे ज़्यादा थर्टीन में होगी, फिर ट्वेल्व, इलेवन, तो यही ऑर्डर बन जाता है। तो ये ऑर्डर अगर हम लिखेंगे aluminium, magnesium, sodium, fluorine, oxygen, nitrogen, ये ऑर्डर हमारा इस हिसाब से बन जाता है। आपने ऑब्जर्व किया होगा कि यहाँ टेन नहीं दिया हुआ। टेन ना देने का कारण है जबकि ten is also isoelectronic, neon is also isoelectronic, लेकिन नियॉन की यहाँ बात नहीं करी। क्यों? क्योंकि नियॉन का कोवेलेंट बॉन्ड नहीं बनता, तो उस वजह से उसका जो एटॉमिक रेडियस है, आयनिक रेडियस मेजर नहीं हो सकता।
Neon is a noble gas, ये एटॉमिक स्टेट में रहती है तो इसके लिए इसका वैंडरवॉल रेडियस होता है जो कंसेप्चुअली इन ionic radii की मेजरमेंट टेक्निक से डिफरेंट होता है, तो इसलिए उसको यहाँ इंक्लूड नहीं करा गया। ब्लॉग पे मैंने इसका रीज़न दे रखा है, उसको थोड़ा सा स्टडी कर लें, एग्जाम में कैसे लिखना है वो ब्लॉग पेज पे आपको सारा पता चल जाएगा। Thank you.